जय श्री कृष्णा। आप सभी का आपके अपने चैनल Samriddhi में स्वागत करती हूँ। आज इस वीडियो में हम सुनेंगे adhik maas में सुनी जाने वाली tulsi ji ki kahani. वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि adhik maas में जो आगे व्रत आने वाले हैं उनकी कहानियाँ और adhik maas से जुड़े और भी वीडियो आपको समय-समय पर मिलते रहेंगे। तो शुरू करते हैं tulsi mata ki kahani. एक गांव में एक परिवार था, उसमें दो ननंद भाभी रहती थी। ननंद अभी कुंवारी थी, वह तुलसी जी की बड़ी सेवा पूजा करती थी, पर भाभी को यह सब कभी फूटी आंख नहीं सुहाता था। कभी-कभी तो वह गुस्से में कहती कि जब तेरा विवाह होगा तो तुलसी ही खाने को दूंगी तथा तुलसी ही तेरे दहेज में दे दूंगी। यथा समय जब ननंद की शादी हुई तो उसकी भाभी ने बारातियों के सामने तुलसी का गमला फोड़कर रख दिया। भगवान की कृपा से वह गमला स्वादिष्ट व्यंजनों में बदल गया। गहनों के बदले भाभी ने ननंद को तुलसी की मंजरी पहना दी तो वह सोने के आभूषणों में बदल गई। वस्त्रों के स्थान पर तुलसी का जनेऊ रख दिया तो वह रेशमी वस्त्रों में बदल गया। ससुराल में उसके दहेज आदि के बारे में बहुत बड़ाई हुई। इस पर भाभी को बड़ा आश्चर्य हुआ और तुलसी जी की पूजा का महत्व उसकी समझ में आ गया। भाभी की एक लड़की थी, वह अपनी लड़की से कहती थी कि तू भी तुलसी की सेवा पूजा किया कर, तुझे भी बुआ की तरह फल मिलेगा। पर लड़की का मन तो तुलसी जी की सेवा में लगता ही नहीं था। लड़की के विवाह का समय आया तो भाभी ने सोचा, जैसा व्यवहार मैंने अपनी ननद से किया उसी के कारण उसे इतनी इज्जत मिली, क्यों ना मैं अपनी लड़की के साथ भी वैसा ही व्यवहार करूं। उसने तुलसी का गमला फोड़कर बारातियों के सामने रख दिया, परंतु तो इस बार मिट्टी मिट्टी ही रही, मंजरी व पत्ते भी अपने पूर्व रूप में ही रहे तथा जनेऊ जनेऊ ही रहा। सभी बाराती भाभी की बुराई करने लगे। ससुराल में सभी लड़की की बुराई कर रहे थे। भाभी ननन को कभी घर नहीं बुलाती थी। भाई ने सोचा मैं ही बहन से मिलाऊं। उसने अपनी इच्छा अपनी पत्नी को बताई तथा सौगात ले जाने के लिए कुछ मांगा। भाभी ने थैले में ज्वार भरकर कहा, और तो कुछ है नहीं, यही ले जाओ। वह दुखी मन से चल दिया। भला बहन के घर कोई ज्वार लेकर जाता है। बहन के नगर के समीप पहुंचकर उसने एक गौशाला में गाय के सामने ज्वार का थैला उलट दिया। तब गोपालक ने कहा, हे भाई, सोना मोती गाय के आगे क्यों डाल रहे हो? भाई ने उसको सारी बात बता दी तथा सोना मोती लेकर प्रसन्न मन से बहन के घर गया। बहन बड़ी प्रसन्न हुई। उसने भाई की प्रसन्नता और उसके मंगल के लिए तुलसी जी से प्रार्थना की और भाई ने कहा, बहन मैं तुझे खुश देखकर और तुझे सुखी देखकर बहुत खुश हुआ हूँ। तब बहन ने कहा, भैया यह सब माता तुलसी की कृपा से ही संभव हुआ है, उन्हीं की कृपा है। आप भाभी से भी कहना कि वह भी नित्य प्रतिदिन तुलसी जी की सेवा पूजा किया करे। तुलसी माता जैसे उस बहन के सुख दिया वैसे सबको देना, कहने वाले को भी, सुनने वाले को भी और हुंकारा भरने को वाले को भी। भाई बहन को सभी को सुखी करना। बोलिए तुलसी माता की जय, पुरुषोत्तम भगवान की जय। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ उसे लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। चैनल पर यदि नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।
मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।